Hello students, good morning. कैसे आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। तो हम लोग जब अपने प्रीवियस वीडियो में मेटल और नॉन मेटल के फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को देख चुके थे। अब हम लोग अपने न्यू टॉपिक को शुरू कर रहे हैं जो कि है हमारा chemical properties of metal and non metal. तो हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को काफ़ी अच्छे से देख लिया था, अलग-अलग डिस्कशन भी किया था हमने Metals का और Non-Metals का। तो अब हम लोग डिस्कस कर रहे हैं फर्दर अपने केमिकल प्रॉपर्टीज़ को। हम लोग दोनों को एक ही साथ देखते चलेंगे, मेटल को और नॉन मेटल को भी, ठीक है। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा तो ज़रूर से जाकर प्रीवियस वीडियो देख लीजिएगा, लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। तो चलिए बिना किसी देरी के हम लोग अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, अब यहाँ पे क्वेश्चन आता है कि फिजिकल प्रॉपर्टीज से हम लोगों को क्या समझ में आता है, केमिकल से क्या आता है। तो फिजिकली हम लोग जो फिजिकली हम लोगों का अपीयरेंस होता है उसको देख के हम लोग बता सकते हैं कि वो फिजिकली कैसा है। लेकिन क्या आप जानते हैं किसी, अ, व्यक्ति के अंदर क्या चलता है, व्यक्ति के अंदर डाइजेशन कैसे हो रहा है, तो इन सबको हम नहीं देख सकते हैं। उसको देखने के लिए, उसको जानने के लिए और अच्छे से हमको स्टडी करना होगा। तो यही बात होती है, जो केमिकल प्रॉपर्टीज होते हैं उसको तो हम दिखा सकते हैं कि मेटल जो होते हैं वो Shiny होते हैं, देखो जो वो डक्टाइल होते हैं उससे हम लोग लंबे लंबे वायर्स बना सकते हैं। जैसे कि हमने गोल्ड का एग्जाम्पल लिया था, उसमें हम लोग वन ग्राम गोल्ड से टू किलोमीटर लंबा वायर्स बना सकते थे। वो मैलेबल होता है, उसको हम पीट पीट के पीट पीट के पीट पीट के जो है हम लोग उसको काफ़ी, अ, जो है, अ, एक बहुत ही पतले पेपर के रूप में, पेपर के, अ, स्ट्रक्चर जैसे क्या कर सकते हैं उसको बना सकते हैं। तो ये होता है फिजिकली अपीयरेंस, जिसको हम लोग दिखा के बता सकते हैं कि यही है। लेकिन केमिकली बेसिस पे बोले तो हम लोग कैसे कर सकते हैं, तो उसके बारे में हम लोगों के पास नॉलेज होगा जब भी तो हम ऐसा कर पाएंगे ना। तो चलिए आज हम लोग उसी नॉलेज को इंक्रीज करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग देख रहे हैं Reaction with oxygen. किस पे देखेंगे? Reaction with oxygen. तो जो मेटल है नॉन मेटल है, मेटल एंड नॉन मेटल, आप लोग बस ध्यान से देखिएगा, आप लोगों को सब कुछ वीडियो देखते देखते ही याद हो जाएगा, ठीक है। जो मेटल है नॉन मेटल है वो दोनों ऑक्सीजन से रिएक्ट करके ऑक्साइड बनाते हैं। क्या बनाते हैं? ऑक्साइड। मेटल हो या नॉन मेटल हो, दोनों ऑक्सीजन से रिएक्ट करके क्या बनाते हैं? ऑक्साइड बनाते हैं। अब दोनों में तो कुछ ना कुछ डिफरेंस होगा ना, ये तो पता चला कि दोनों ऑक्साइड ही बनाते हैं, लेकिन उसमें कुछ ना कुछ तो डिफरेंस होगा। बिल्कुल डिफरेंस है। जो मेटल है वो बेसिक ऑक्साइड बनाते हैं, बेसिक नेचर में वो होते हैं, लेकिन जो नॉन मेटल होते हैं वो जो ऑक्साइड बनाते हैं उनका ऑक्साइड एसिडिक होता है। तो ये हो गया ना डिफरेंस। तो ऐसे हम लोग याद रखेंगे सिंपली क्या कि नॉन मेटल हो या मेटल हो दोनों ऑक्सीजन से रिएक्ट करके क्या बनाएंगे, ऑक्साइड बनाएंगे। इतना तो क्लियर हो गया। अब दोनों में डिफरेंस बताना होगा तो कैसे बता देंगे, मेटल हमेशा साल्टी नेचर में बनाएगा, मतलब बेसिक बनाएगा, और जो बच गया वो क्या बना लेगा, एसिडिक, मतलब नॉन मेटल क्या बना लेगा, एसिडिक, सिंपल। अब इसका इक्वेशन में हम लोग आसानी से कुछ कुछ एग्जाम्पल देखते हैं, साथ ही साथ उसके इक्वेशन को भी समझते जाएंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल है हमारा मैग्नीशियम को जब हम लोग ऑक्सीजन के प्रेजेंस में बर्न करते हैं, क्या करते हैं, मैग्नीशियम को जब ऑक्सीजन के प्रेजेंस में जब बर्न करते हैं तो वो बना लेता है मैग्नीशियम ऑक्साइड। आप लोग जो है मैग्नीशियम रिबन देखे होंगे, उस मैग्नीशियम रिबन को जब हम लोग सैंड पेपर पे रब करके फिर उसको बर्न करते हैं तो बर्न करने के बाद वो डेजलिंग वाइट कलर से वो बर्न होता है, और बर्न होने के बाद उसके जो एश बच जाते हैं वही होते हैं मैग्नीशियम ऑक्साइड, ठीक है। तो ये क्या हो गया, जब मैग्नीशियम जो ऑक्सीजन से रिएक्ट मतलब बर्न किया ऑक्सीजन के प्रेजेंस में मैग्नीशियम रिबन को जब बर्न किया गया तो उसने क्या बना लिया, मैग्नीशियम ऑक्साइड बना लिया। इतना तो समझ में। अब इसको याद कैसे रखना, आपको रटना कुछ भी नहीं है, बस सिंपल सा क्या लिखा गया देखिए, when metals react with oxygen then it forms metal oxide. बस उसमें ऑक्साइड बनेगा, ये आपको याद रखना है। मैग्नीशियम क्या है, एक मेटल है, है मेटल, मेटल है तो वो जब ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो मैग्नीशियम ऑक्साइड बनाएगा ही बनाएगा, ठीक है। इतना तो याद रह जाएगा ना, जब मैग्नीशियम ऑक्सीजन से रिएक्ट करेगा तो वो खुद का ऑक्साइड बना लेगा। कोई सा भी मेटल जब ऑक्सीजन से रिएक्ट करे तो खुद का ऑक्साइड बना लेगा। तो मैग्नीशियम एक मेटल है, ऑक्सीजन से रिएक्ट किया मैग्नीशियम ऑक्साइड बना लिया। आयरन एक मेटल है, ऑक्सीजन से रिएक्ट किया आयरन ऑक्साइड बना लिया, ठीक है। कैल्शियम एक मेटल है, ऑक्सीजन से रिएक्ट किया कैल्शियम ऑक्साइड बना लिया, ठीक है। इस तरीके से याद रखना है, ठीक। तो देखिए अब इसका मैंने कुछ कुछ सिंबल इसीलिए लिखा दिया था ताकि आप लोगों को इक्वेशन बनाने में आसानी हो। तो हम लोगों को पता है मैग्नीशियम का सिंबल क्या होता है, Mg। अगर आपने उसको अच्छे से नहीं देखा है तो फिर से जाके इस वीडियो को देखने के बाद फिर से जाके देखिएगा, ठीक है, ताकि ये इक्वेशन आप लोग अच्छे से खुद से बनाना सीखें। क्योंकि ये आप अब ऐसा नहीं कि हम लोग chemistry शुरू कर रहे हैं तो इसको काफ़ी हवा जैसे बना लेंगे, अरे chemistry शुरू हो रहा है अब ये तो बहुत भारी है, इसमें इस एलिमेंट का तो नाम हमको पता ही नहीं। आप बस पढ़ते चलिए, आप लोगों के लिए सब कुछ आसान करते चलूँगा मैं, ठीक है। कैसे उसको समझना है ईजिली ये भी आप लोगों को खुद रियलाइज होगा कि वीडियो देखते देखते गए और हम लोगों को सब कुछ ऐसे याद होता चला गया, ठीक है। तो वो आप मुझ पे छोड़ दीजिए, बस आप लोग जितना आप लोगों को बताया जाता है उतने पे फोकस जरूर कीजिए, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, मैग्नीशियम का सिंबल क्या होता है, Mg होता है। ऑक्सीजन सॉरी Mg होता है। ऑक्सीजन का क्या होता है, O होता है, ठीक है। अब यहाँ पे ऑक्सीजन जो होता है वो जब नेचुरली फॉर्म में होता है तो वो मॉलिक्यूल के फॉर्म में होगा ना, इसलिए यहाँ पे O2 लिखा गया है, ठीक है।
मैग्न ये मतलब इसमें जो ऑक्सीजन प्लस एक और एटम मिला ऑक्सीजन का, ऑक्सीजन का एक एटम और ऑक्सीजन का दूसरा एटम जब रिएक्ट करता है तब वो बना लेता है O2। क्या बना लेता है? O2, मतलब ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल बना लेता है, ठीक है। तो मैग्नीशियम एंड ऑक्सीजन जब बर्न किया जाता है मैग्नीशियम को ऑक्सीजन के प्रेजेंस में, तब वो क्या बना लेता है? मैग्नीशियम का ऑक्साइड। अब यहाँ पे टू और टू क्यों देखने को मिल रहा है? ये इक्वेशन को बैलेंस किया गया है इसलिए यहाँ पे टू और टू देखने को मिल रहा है। या आप जैसे जैसे आगे बढ़ेंगे तो इक्वेशन को जो है मैनेज करना भी सीख जाएंगे, ठीक है। तो इसको बस याद रखना है, मैग्नीशियम का सिंबल क्या होता है? Mg, oxygen का क्या होता है? O। अब ऑक्सीजन तो एटम के फॉर्म में आएगा नहीं, मॉलिक्यूल के फॉर्म में आएगा, इसलिए यहाँ पे हो गया O2। जब ये दोनों रिएक्ट किए तो बना लिए टू एम जी ओ, मतलब मैग्नीशियम ऑक्साइड। ठीक इसी तरीके से हम लोगों बहुत ही आसान सा एग्जाम्पल है आयरन। आयरन देखते होंगे आप लोग, जब ढलाई वगैरह होता है उस अगर वाटर पड़ते रहता है कुछ टाइम के बाद देखते हैं तो उस पर रस्ट देखने को मिलता है। तो वो भी जो है आयरन वाटर और ऑक्सीजन के प्रेजेंस में रिएक्ट करके क्या बना लेता है? रस्ट बना लेता है। क्या बना लेता है? रस्ट मीन्स आयरन ऑक्साइड बना लेता है, ठीक है। इसके इक्वेशन को भी एक बार देख लेते हैं। आयरन, वाटर और ऑक्सीजन जब रिएक्ट करते हैं तो क्या बना लेते हैं? रस्ट, जिसको बोलते हैं आयरन ऑक्साइड, ठीक है। अब इसके केमिकल इक्वेशन को भी देख लेते हैं। Fe plus H two O, क्योंकि वाटर का केमिकल फॉर्मूला होता है एच टू ओ, ऑक्सीजन का हम लोगों को पता है ओ टू, रिएक्ट किया तो वह बना लिया आयरन ऑक्साइड Fe2O3। अब यहाँ पे आता है एच टू ओ। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है कि यहाँ पे भी एक्स है, यहाँ पे भी एक्स है, यहाँ पे ये जो एक्स है, एक्स के जगह पे आप लोगों को रखना है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स, ठीक है। अगर हम यहाँ पे टू रखेंगे तो यहाँ पे टू आ जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से ये एक्स का जो वैल्यू है नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स। तो ये यहाँ पे फोर लिखा गया, थ्री लिखा गया, तो ये इक्वेशन को बैलेंस करने के लिए लिखा गया, ठीक है। आप लोगों को अभी सिंपली याद रखना है और ये इक्वेशन बस याद रखने, ध्यान रखने हैं, ठीक है। तो फोर एफ ई मतलब जो आयरन है वो into X molecule of H two O मतलब वाटर जब थ्री मॉलिक्यूल ऑफ ऑक्सीजन से रिएक्ट करते हैं तब वो बनाते हैं iron oxide means F E two O three into X molecule of H two O, ठीक है। अब नेक्स्ट रिएक्शन है एक copper water carbon dioxide and oxygen के प्रेजेंस में, copper water oxygen and carbon dioxide के प्रेजेंस में बनाता है वो copper hydroxide and copper carbonate. क्या बनाता है? Copper hydroxide and copper carbonate.
ठीक है। कॉपर का मैंने लिखा है तो सिंबल सी यू, ठीक है। वाटर का एच टू ओ होता है। कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन और ऑक्सीजन से मिलके बनता है, इसका खैर केमिकल फॉर्मूला आप लोगों को याद भी होगा, तो वो है सी ओ टू। एंड ऑक्सीजन तो शुरू से ही देखते आ रहे हैं ओ टू। ये सारे जब रिएक्ट करते हैं तब बना लेते हैं कॉपर हाइड्रोक्साइड। ओ एच जहां पर भी होगा तो उसको आप लोग याद रखिएगा, ओ एच मीन्स हाइड्रोक्साइड, ठीक है, ओ एच मीन्स हाइड्रोक्साइड, ठीक है। तो यहाँ पे ये हो गया कॉपर हाइड्रोक्साइड प्लस ये हो गया कॉपर कार्बोनेट। सी ओ थ्री जो होता है वो होता है कार्बोनेट। सी ओ थ्री को हम लोग क्या बोलते हैं, कार्बोनेट बोलते हैं। याद रखना, अभी ये बेसिक है, आप लोगों को सीखते जाना है, ठीक है, आगे जाके ये बहुत ही आसान हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए कॉपर जब water, carbon dioxide and oxygen के प्रेजेंस में, इन तीनों के प्रेजेंस में जब रिएक्ट करता है तब क्या बना लेता है, कॉपर हाइड्रोक्साइड बना लेता है एंड कॉपर कार्बोनेट बना लेता है। इसलिए मैंने पहले सब कुछ का नाम लिख दिया, फिर नीचे इक्वेशन लिखा ताकि आप लोगों को सीखने में आसानी हो, ठीक है। आप लोगों को ये प्रैक्टिस करते रहना है, ठीक है। और यहाँ पे ये टू क्या है, ये जो है बैलेंस करने के लिए बनाया गया है ताकि हमारा इक्वेशन जो है वो बैलेंस रहे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमने लिया two molecule of copper, H two O, C O two, O two, ये सारे रिएक्ट किए तो बना लिए सी यू ओ एच का होल टू। इसको क्या पढ़ेंगे, सी यू ओ एच का होल टू, सी यू ओ एच का होल टू नहीं, सी यू ओ एच का होल टू, सी यू अलग फिर ओ एच का होल टू, ठीक है। ये सिर्फ ओ एच में है, इसको क्या पढ़ेंगे, सी यू ओ एच का होल टू मतलब copper hydroxide plus C U C O three मतलब कॉपर कार्बोनेट। सी यू से हो गया कॉपर, सी ओ थ्री से होता है कार्बोनेट, कार्बोनेट का फॉर्मूला सी ओ थ्री, ठीक है। ऐसे याद रह जाएगा। आई होप कि काफी अच्छे से समझे होंगे आप लोग। अब हम लोग देखते हैं नॉन मेटल, इसके बारे में तो पहले देख लिया था, ये नेचर में कैसा होगा, एसिडिक होगा, ठीक है। तो देखिए इसके एग्जाम्पल को देखते हैं। सल्फर सिंबल में एस, ऑक्सीजन सिंबल में ओ टू, जब रिएक्ट करते हैं तो बना लेते हैं sulphur oxide, sulphur oxide, S plus O two react then form sulphur oxide. अब ये सल्फर ऑक्साइड जब वाटर के प्रेजेंस में रिएक्ट कर लेते हैं तब ये बना लेते हैं सल्फ्यूरस एसिड। क्या बना लेते हैं, सल्फ्यूरस एसिड। जब सल्फर ऑक्साइड वाटर से रिएक्ट कर लेते हैं तब क्या बना लेते हैं, सल्फ्यूरस एसिड। तो हो गया ना, ये जो हमारा ऑक्साइड है वो नेचर में कैसा हो गया, एसिडिक हो गया। इसलिए यहाँ पे लिखा गया है कि जब भी नॉन मेटल रिएक्ट करेंगे ऑक्सीजन से तो वो ऑक्साइड तो फॉर्म करेंगे, लेकिन वो नेचर में कैसा होगा, एसिडिक होगा। ये हमने यहाँ पे देख भी लिया, ये ऑक्साइड जब रिएक्ट कर रहा है वाटर से तब उसका नेचर कैसा हो जा रहा है, एसिडिक हो जा रहा है। तो ये था हमारा first topic reaction with oxygen. अब हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक पे बढ़ेंगे, रिएक्शन विद वाटर। इसको भी हम लोग देखेंगे पहले मेटल में, फिर देखेंगे नॉन मेटल में, ठीक है। और उसमें भी हम लोग काफ़ी सारे एग्जाम्पल्स को करेंगे, ठीक है। अभी जितने ज़्यादा एग्जाम्पल्स करेंगे उतने ज़्यादा आपके लिए chemistry और भी ज़्यादा आसान होते जाएगा, ठीक है। चलिए।